Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. 19 May current affairs. इस वीडियो में हम बात करेंगे Daily Current Affairs, आज 19 मई का जो Current Affairs है। तो Current Affairs किसी भी exam के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस चैनल पे आप रेगुलरली Current Affairs के वीडियो प्रोवाइड करा जाएंगे आपको। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। 19 मई का Current Affairs इस बारे में बात करेंगे इसमें हम। तो स्टार्ट करते हैं। First question, which player top the Forbes list of world highest paid athlete 2024? यानी कि फोर्ब्स ने जारी किया एक लिस्ट जिसमें कि दुनिया के सबसे हाईएस्ट पेड एथलीट कौन है फोर्ब्स की लिस्ट में। तो इसका आंसर होगा option A, footballer Cristiano Ronaldo. पुर्तगाल के footballer Cristiano Ronaldo is the highest paid athlete as per Forbes magazine. देखते हैं इसका डिटेल्स क्या क्या है। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि पुर्तगाल के हैं, सॉकर प्लेयर हैं, 260 मिलियन डॉलर इनका जो ये है प्रॉफिट है। जिस भी तरीके से स्पोर्ट्स से, एड्स से और भी अलग अलग सोर्सेज से इनका जो कमाई है वो इसको जारी किया है फोर्ब्स ने 260 मिलियन डॉलर। दूसरे नंबर पे है जो स्पेन के गोल्फर है जॉन रैम, इनका जो कमाई है 218 डॉलर है, मिलियन डॉलर। लियोन मेसी जो कि अर्जेंटीना के हैं तीसरे नंबर पे 135 मिलियन डॉलर। लेब्रॉन जेम्स जो कि बास्केटबॉल प्लेयर हैं 128.2 मिलियन डॉलर के साथ। बात करें तो अगर इस लिस्ट में जो सबसे ज़्यादा प्लेयर्स है किस स्पोर्ट्स से, तो वो है एनबीए बास्केटबॉल। ये आपको ध्यान रखना है, एनबीए बास्केटबॉल से सबसे ज़्यादा प्लेयर है फोर्ब्स की लिस्ट में जो कि हाईएस्ट पेड एथलीट है। और अगर हम बात करें इस टॉप 10 में, तो इस टॉप 10 में आप देखिए सबसे ज़्यादा किससे है, सॉकर हो गया, बास्केटबॉल 2 हो गया, 3, तो सबसे ज़्यादा फुटबॉल से, सॉकर से हैं टॉप 10 में। ये भी आपको ध्यान रखना है। टॉप 5 के नाम आपको ध्यान रखने हैं, कौन कौन से हैं, Cristiano Ronaldo, John Rahm, Lionel Messi, LeBron James और गियानिस एंटेटोकोनुम्पो जो कि बास्केटबॉल प्लेयर हैं ग्रीस के। तो ये 5 शीट्स में हैं। और अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा किस स्पोर्ट्स के हैं तो वो आपको बताना है बास्केटबॉल से। नेक्स्ट है, which tunnel of India recognised as India's highest tunnel by International Book of Honour? Bharat का सबसे हाईएस्ट टनल, तो इसका आंसर होगा option B, Sela tunnel. Sela tunnel जो कि नॉर्थ ईस्ट में है, इसको अभी हाल ही में उद्घाटन किया गया था प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। तो सेला टनल दुनिया का, मतलब इंडिया का सबसे हाईएस्ट टनल है। बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने इसको ये किया है, कंस्ट्रक्शन किया, जो हाईएस्ट टनल है कंट्री में, recognise as India's International Book of Honour England के द्वारा। और इसकी जो लंबाई है दो हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर, यानी कि two point किलोमीटर है, लॉन्गेस्ट टनल है। जो अल्टीट्यूड है तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पे ये बना हुआ है। कनेक्ट करता है तेजपुर असम से तवांग जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। तो अरुणाचल और असम को कनेक्ट करता है तवांग से और तेजपुर से। इसका जो कंस्ट्रक्शन हुआ ये ऑस्ट्रियन टनलिंग मेथड से हुआ, ये भी आपको ध्यान रखना है। ऑस्ट्रिया जो ऑस्ट्रिया कंट्री है, ऑस्ट्रियन टनलिंग मेथड से इसका कंस्ट्रक्शन हुआ है। अल्टीट्यूड इसका तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पे है। इसकी लंबाई है two point five nine eight kilometre. Construction किया गया है B R O border road organisation के द्वारा। तो ये है सेला टनल जो कि असम और अरुणाचल को कनेक्ट करता है तेजपुर को तवांग से। नेक्स्ट है international day of museum is observed every year. हर साल कब मनाया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ म्यूजियम? इसको दूसरे नाम से भी कहा जाता है world heritage day. World heritage day भी कहा जाता है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अठारह मई। और इसका थीम था discover and experience diversity. Discover and experience diversity, diversity इसका थीम है इंटरनेशनल डे ऑफ म्यूजियम या फिर वर्ल्ड हेरिटेज डे। नेक्स्ट है which payment company partner with Lanka Pay to promote UPI in Sri Lanka. तो श्रीलंका में यूपीआई को प्रमोट करने के लिए लंका पे के साथ किस पेमेंट कंपनी ने, एक पेमेंट गेटवे ने टाई अप किया है, पार्टनरशिप किया? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी फोन पे। फोन पे के साथ, फोन पे ने पार्टनरशिप किया लंका पे के साथ श्रीलंका में यूपीआई को बढ़ावा देने के लिए। और श्रीलंका का बात करें फाइनेंशियल असिस्टेंस इंडिया ने कुछ ही दिनों पहले किया है पचास मिलियन डॉलर का। पचास मिलियन डॉलर का इंडिया ने फाइनेंशियल सपोर्ट एक्सटेंड किया है श्रीलंका के लिए। नेक्स्ट है recently which has become first country to lose all its glacier reserve. तो कौन से देश ने अपना सारा ग्लेशियर रिजर्व को खो दिया है, खत्म हो गया है? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी वेनेजुला। वेनेजुला में क्लाइमेट चेंज के वजह से जो भी ग्लेशियर्स थे वेनेजुला के बॉर्डर, जो वेनेजुला के ही ज्योग्राफिकल मतलब ज्योग्राफिकल एरिया में आते थे, तो वो सभी खत्म हो गए हैं ग्लेशियर। तो Venezuela has become the first country officially to lose all its glacier reserves. बात करें वेनेजुला तो इसकी राजधानी क्या है? कैराकस। कैराकस यहाँ की राजधानी है। साउथ अमेरिकन कंट्री है वेनेजुला। करेंसी क्या है? बोलीवर। यहाँ की करेंसी है बोलीवर। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि दुनिया में जो सबसे सस्ता क्रूड ऑयल है वो है वेनेजुला से ही। वेनेजुला के रिजर्व से ही सबसे सस्ता दुनिया में क्रूड ऑयल है। बट इस पर यूएसए के द्वारा सैंक्शन मतलब ये रोक लगाया गया है कि ये अपना जो क्रूड ऑयल है किसी दूसरे देश को एक्सपोर्ट नहीं कर सकता है वेनेजुला। नेक्स्ट है who has who has been elected as president of Supreme Court Bar Association. तो इसका आंसर होगा option C Kapil Sibal, former union minister Kapil Sibal, Congress के जो एमपी रह चुके हैं कपिल सिब्बल, वो बने हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट। उन्होंने हराया मतलब डाउनवोट किया प्रदीप कुमार राय को। वाइस प्रेसिडेंट बनी रचना श्रीवास्तव। और बात करें सुप्रीम कोर्ट तो इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचास। वर्तमान में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है?
Chandrachud, justice D Y Chandrachud अभी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। तो ये था 19 मई का Daily Current Affairs.